तो ज़ाहिर सी बाथे एक मूलवासी को भू माफिया पषर परिशान कर रहा है, हमने ये रिपोर्ट आपको दिख़ए इंतजार कीजे कल का कल भी हम आपको रिपोर्ट दिखाने वाले हैं हैं और कल ऐसे रिपोर्ट दिखाने वाले हैं कि पूरा जारखंड का प्रशासनी कमला थर थर हिल जाएगा एक अधिकारी खुद खुला से करेगा कि भाई भूस के पैसे किधर से आते थे किधर जाते तो कौन-कौन से बड़े-बड़े अधिकारी इमांदार इमांदार लोग जो इमांदारी के डंका पीठते हैं उनका भ सिर्चंद नहीं हो रहा है से में मरीजواं को अगर रिम्स में इलाज कराना है तो उन्हें अपना-अपना बोरिया बिस्तर ले करकर आना होगा अपना अपना जुगार देख लीजिये इन इसमें यह रीपोर्टड देख्या सबंद इसमें इलाज कर newsletter अप przedstaw वरना जमीन पर ही सोना होगा एक ये ये संसार है यही संसार है ये संसार है जी हाँ ये रिम्स का संसार है और यहाँ यही होता है ये तस्वीरे रिम्स के निवरो सर्जरी विभाग की है मरीजों को बेढ़ी नहीं मिल रहा है इस ठंड में मरीज अगर अपने घर से कंबल लेकर आए तो ठीक वरना तस्वीरों में परिशानी तो दिखी रही है और यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि मैं अभी यह कोरोना का सकेंड कॉपी है मैं अभी लैब से लेकर आ रहा हूँ यहाँ पर आके पता चल रहा है कि यहाँ पर रिपोट आया ही नहीं है और वहाँ से लैब टेक्निशन बोल रहे है कि वहाँ से भेज दिया गया है लोग यहाँ जीवन और मिर्तियों से खेल रहे हैं डॉक्टर अभी तक विजिट नहीं किया है, तीन दिन हो गया, चार दिन हो रहे हैं, लोग पड़े पड़े मर रहे हैं, सामने में बगल का एक बंदा, पचीस साल का नौजवान, बुफार से तडप के जान दे दिया, कोई डॉक्टर मिलने निया है। तो अगर रिम्स में हिलाज करवाना है, तो कंबल घर से लेकर आईएगा, वरना ठीचुर जाईएगा। देखिये, ये संसार है, यही संसार है, ये संसार है। 11 सच है तो दिखेगा।